तुम बेसक चात पर अपना आसियाना बना लो हम वो आसिक हैं जो सूरज की रोसनी बनकर तुम्हें अपने आगोस में ले लेंगे कुछ इसी तरह की जिद और आसकी आज के मेच में नूजी लेंड के खिलाडियों ने अस्ट्रेलिया के खिलाब दिखाई आज नूजी लेंड ने दिखाया की रड़ नीती वास्तों में होती किया है और कोई टीम हर एक मेच और हर एक खिलाडी के बारे में कई से सोच रखती है ये सुब्य सुकप नूजी लेंड के कप्तान केन बिलियम्स चोटिल होकर मैदान से बाहर हैं फिर भी आज के मैदान में जिस तरह उनकी सक्रेता रही उससे सभी कप्तानों को सीखना चाहिए कि मैदान के बाहर बैट कर भी अपने टीम के लिए कुछ किया जा सकता है एक तरफ सिरी लंका के कप्तान है जो चोटिल होकर गाइब हो गए हैं वहीं एक तरफ केन बिलियम से हैं जो चोटिल होकर अपने टीम के साथ लगे हुए हैं आज अस्ट्रेलिया ने न्यूजी लेंड के खिलाप इतना रन बनाया कि लग रहा था कि उस स्कोर को पाना चान पर चड़ने के समान है जब टोस जीत कर न्यूजी लेंड के कप्तान ने पहले फिल्डिंग का फेसला लिया था तब उनको भी उमीद नहीं रही होगी कि केमरन गिरिन की जगा टीम में वापस आई ट्रेबिस सेड और डेविड वारनर पीट पार्ट के पटरा कर देंगे लेकिन जिस बेदर्दी से वारनर और हेड पिटाई कर रहे थे मानों उनके हथे न्यूजी लेंड के गेंद बाज नहीं बलकि किसी कलब के थर्ड कलास बोलर चड़ गए हो गेंद बाजी के कतले आम का जो सिलसला पहले ओबर से चालू हुआ वो अरतल सहवे ओबर तक चलता रहा वो अलग बात है कि बीच के ओबरो में गलेन फिलिफ से एक बिकट कीपर ने अपनी स्पिन से वारनर और हेड को न्यूटल करके थोड़ी बहुत वापसी कराने के कोसिस की थी अंध में ट्रेंड बोल ने अस्ट्रेलियाई पारी के पुछले बल्ले बाजों में से तीन बल्ले बाजों को एक ही ओबर में आउट करके 400 की तरब बढ़ रहे स्कोर को माज 12 रन पहले 388 रन पर लोग दिया पचास ओबर में 389 रन के लक्ष को देने के बाद अस्ट्रेलियाई खिलाडी ड्रेसिंग रूम में मीड इनिंग के दो रन हवा में उड़ रहे थे उनको जमीन पर लाने का कार रचिन रविंडर 116 रनो जेम्स नीसम ने किया अंती मोबर की पाचुई गेत पर जब न्यूजी लेंड को जीत के लिए 7 रन चाहिए तम नीसम इस्ट्राइक पर आने के लिए 2 रन भागे और रन आउट होगे उनके रन आउट होने के साथ ही न्यूजी लेंड ये मेच पाच रनों से हार गया आज के मेच में सबसे मातपूल चीज ये देखने को मिली की रचिन रविंडरो जेम्स नीसम दो ओल राउंडर न्यूजी लेंड के लिए खड़े होगे और जीत तक लगबग पहुचा भी दिये थे लेकिन किसी और खिलाडी ने साथ मही दिया अन्यता आज बिसकब में सबसे बड़ा रंचेज हो जाता कुल मिलाकर आज न्यूजी लेंड की मेच जीतने की दिवान की देखने लाई थे क्या आपको भी लगता है कि पेट कोमेंट